Hello guys welcome back in another video. तो होपफुली आप लोग फिट होंगे और नए सीज़न के आने का वेट कर रहे होंगे। और इधर भी सीन कुछ ऐसे ही है भाई कि सीज़न का बहुत ही एंक्शियसली वेट हो रहा है क्योंकि नया सीज़न आए और conqueror पुश करें, क्योंकि conqueror करने का मज़ा ही कुछ और है। तो भाई आज का सीन कुछ ऐसा है कि आज आपको मैं कुछ टिप्स दूंगा। इन शॉर्ट आज की हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी और टोटली conqueror के रिलेटेड ही होगी और होपफुली बहुत सारे डाउट्स आप लोगों के क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो के बाद और आप लोग conqueror ईजिली इंशाल्लाह कर लेंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि मैं 200 सब्सक्राइबर के बाद करवाने जा रहा हूँ एक फ्री टूर्नामेंट और जिसका इनाम होगा रॉयल पास। तो भाई जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप लोगों ने चैनल ऑलरेडी सब्सक्राइब किया है तो अपने दोस्तों से बोलें कि सब्सक्राइब करें ताकि हम अपना जल्दी से फ्री टूर्नामेंट का आगाज़ करें। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
I feel it in my face, yeah.
तो जैसा कि सर्वर के रिलेटेड तो मैं आप लोगों को डीपली पहले भी बता चुका हूँ, अगर नहीं आपने वो वीडियो देखी तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। तो आज मैं आप लोगों से एक ये वाली बात भी कर लेता हूँ कि भाई हमारे जैसा कि तीन मूड हैं, सोलो, डुओ और स्क्वाड। और जैसा कि कुछ दोस्तों के पास तो अपना स्क्वाड होता है और कुछ के पास एक अपना डुओ होता है, लाइक वो दो बंदे ही खेलने वाले होते हैं, और कुछ बंदे ऐसे हैं कि जिनके पास ना ही एक डुओ होता है और ना ही स्क्वाड होता है, और वो फिर भी आप लोग conqueror पुश करना चाहते हैं। तो और कैसे हो सकता है, किधर हो सकता है, टीपीपीपी में हो सकता है, एफपीपी में हो सकता है, ये आज इसी रिलेटेड मैं आप लोगों को बताऊंगा और आप लोगों को मैं फुल गाइड करूंगा। तो सबसे पहले तो मैं बात कर लेता हूं स्क्वाड की। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि अक्सर बंदों के पास तो अपना स्क्वाड होता है और वो क्या करते हैं कि टीपीपीपी में स्टार्ट कर देते हैं और अक्सर बंदे conqueror कर भी लेते हैं टीपीपीपी में, लेकिन भाई आप लोग उनको देख के अपने स्क्वाड को बोलते हैं कि भाई हमने भी पुश करना है और आप लोग लाग जाते हैं। लेकिन भाई मैं आपको ये बता दूँ कि टीपीपीपी में अब conqueror करने के लिए आपको एक बहुत ही अच्छा स्क्वाड चाहिए होता है, लाइक उसमें एक आईजीएल हो, लाइक बहुत ही फिट वाली टीम हो जिनके पास डिवाइसेस अच्छे हों, तो तब जाके आपका conqueror टीपीपीपी में मुमकिन है, वरना अब आपका नामुमकिन हो गया। क्योंकि आप लोगों अब जो लड़के फेयर खेल के कर रहे हैं उनको 10-10 स्टार 15-15 स्टार बनाने पड़ते हैं इसके बाद, तब जाके होता है। और ये बात आप में से अगर किसी बंदे ने पुश किया तो उसको पता होगी। तो भाई सीन क्या है, आप लोग क्या कर सकती है, अगर आप लोगों के पास स्क्वाड है तो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा कि आप लोग एफपीपी ट्राई करें। क्योंकि भाई मैं खुद जितने मैंने conqueror किए हैं, मैंने 4-5 अल्हम्दुलिल्लाह conqueror किए हैं और मैंने एफपीपी ही खेला है। और भाई कुछ मुश्किल नहीं है, आप लोग जस्ट 1 से 2 दिन अगर जब स्टार्ट में खेलते हैं तो आपको ऐसे लगता है कि आप लोग पैनिक हो गए, आप लोगों का सर दर्द हो गया, लेकिन भाई मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपके पास अगर स्क्वाड है अपना तो आप एक दफ़ा जस्ट पुश करके देख लें एफपीपी में, अगर आपका ना हुआ तो आप लोग मुझे आके बताना। और अभी मैं आप लोगों को एक टिप भी देता हूँ इसी रिलेटेड, लेकिन उससे पहले मैं बात कर लेता हूँ डुओ की। तो भाई डुओ का सीन भी कुछ सेम टू सेम ऐसा ही है कि अगर आप एक परफेक्ट डुओ हो, आपके पास अच्छी डिवाइस है, इंटरनेट है, तो आप लोग टीपीपीपी में पुश कर सकते हो, अदरवाइज़ आपको जाना पड़ेगा एफपीपी में। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को सबसे पहले टीपीपीपी की रैंकिंग दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एटी पॉइंट्स, लाइक भाई ये कोई तीस स्टार बनते हैं इसके बाद। और इधर आप लोग देख सकते हैं कि लाइक एंड वाले बंदे के भी सिक्सटी सेवन हंड्रेड प्लस पॉइंट्स हैं, तो लाइक फिफ्टीन स्टार एस के बाद जो है ना आप लोग के लग रहे हैं। और इसके अलावा डुओ की बात कर लें तो यहाँ पे आपके लग रहे हैं ग्यारह स्टार और कुछ पॉइंट, मतलब ग्यारह स्टार पे आपका conqueror लग रहा है। और इधर सोलो में अगर आप लोग देखते हैं तो आपका आठ स्टार पे लग रहा है conqueror, लाइक ये टीपीपीपी की मैं बात कर रहा हूँ। और अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ एफपीपी की रैंकिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एफपीपी रैंकिंग जो है स्क्वाड की सबसे पहले तो कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि टॉप वाला बंदा जो है वो सिक्सटी फाइव हंड्रेड पॉइंट्स पे है, और ये होता ही हैकर है भाई, ये कंफर्म हैकर है। आपको मैं एंड वाला बंदा दिखाता हूँ कि वो एंड वाला बंदा F P P squad middle east में किधर बैठा हुआ है। तो क्योंकि स्टार्ट में तो आपको पता है हैकर ही होते हैं, तो यहाँ पे आप लोग एंड पे देख सकते हैं कि यहाँ पे फोर्टी सेवन हंड्रेड पॉइंट्स है, लाइक फुल फोर्टी सेवन हंड्रेड पॉइंट्स, मतलब एस के बाद पाँच स्टार जो कि हैं लास्ट वाले हंड्रेड बंदे के। और इसके बाद मैं आप लोगों को डीपली बताता हूँ स्क्वाड के रिलेटेड, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ डुओ की। तो यहाँ पे आप लोग डुओ की रैंकिंग देख सकते हैं कि एफ पी पी में जस्ट एक स्टार और चालीस पॉइंट्स हैं, लाइक आपको एक स्टार पे आप मिल जाएगा conqueror, क्योंकि फाइव हंड्रेड में आपको पता है आना होता है। तो अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ सोलो की रैंकिंग। तो टॉप पे तो आपको पता है फिफ्टी टू हंड्रेड हैं, लेकिन ये हैकर है। लेकिन आप लोग जब आते हैं एंड पे तो इधर आप लोग देख सकते हैं कि जस्ट एस करने पे आप लोगों को एफ पी पी में मिल जाता है conqueror. लेकिन भाई साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये बता दूं कि एफ पी पी सोलो खेलना बहुत ही मुश्किल काम है। लेकिन हाँ, आप लोग, आप अगर एक बहुत अच्छे प्लेयर हो, काफ़ी अच्छा खेल सकते हो तो आप जा सकते हो सोलो की तरफ। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि भाई सोलो आप लोग एफ पी पी में ना ही खेलो तो बेहतर होगा, क्योंकि ये बहुत मुश्किल काम होता है, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा कम प्लस मिलते हैं। तो अभी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ स्क्वाड की रैंकिंग। तो भाई आप लोग देख सकते हैं कि मेरे फोर्टी थ्री हंड्रेड समथिंग पॉइंट्स हैं और मेरी रैंकिंग ट्वेंटी थ्री हंड्रेड है। तो भाई आप सोच सकते हैं कि जस्ट मैं यहाँ पे वन फिफ्टी पॉइंट्स अगर मजीद करता हूँ तो लाइक मेरा आ जाता है conqueror, मेरा हो जाता है गेन, लेकिन मैंने ऑलरेडी किया हुआ है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं, आप स्क्वाड पुश कर सकते हैं एफ पी में, क्योंकि यहाँ पे जस्ट आपको एस के बाद थ्री स्टार बनाने पड़ते हैं। इवन आज आपको पता है कि सीज़न ख़त्म होने वाला है और सीज़न के एंड पे जस्ट फोर्टी सेवन हंड्रेड लास्ट वाले बंदे के और लास्ट वाले बंदे के फिफ्टी से हंड्रेड पॉइंट्स के बीच में आपका मतलब कम पॉइंट्स लगते हैं तो आपका conqueror हो जाता है। तो लाइक आपके अभी इसके बाद थ्री स्टार पे हो जाएगा। और यहाँ पे डुओ में आप बात कर लें तो डुओ में आपको एक स्टार लगाना पड़ता है इसके बाद। तो अगर आपका एक अच्छा डुओ है, लाइक आपके पास अच्छी डिवाइस और इंटरनेट है, तो आप डुओ की साइड जाएँ। और सोलो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि ना ही जाएँ, क्योंकि वो बहुत इंपॉसिबल सा काम है, जस्ट लाइक अ टीपीपीपी। तो ये थी यार आज की वीडियो, होपफुली आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। और एंड में मैं आपको यही कहूँगा कि आपके पास अगर हैकर नहीं है तो भाई आप टीपीपीपी में बिल्कुल भी पुश मत करें, एफपीपी की साइड जाके ट्राई करें। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त, बाय बाय।